नमस्ते दोस्तों, मैं Raj arya स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Apprentice Guruji के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, जैसे कि मैंने कल वाले वीडियो में बताया था कि डीजीटी ने एक अपडेट जारी की है जिसमें उसने 17 तारीख को हॉल टिकट आने बारे सूचना पोर्टल पर डाली गई है। लेकिन दोस्तों, 17 तारीख का इंतज़ार न करते हुए डीजीटी के द्वारा अभी से आपके हॉल टिकट्स को पोर्टल पर अपलोड कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, अब आप 111वीं शिक्षकता परीक्षा की हॉल टिकट पोर्टल से बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो में हम 111वीं शिक्षकता परीक्षा की हॉल टिकट को पोर्टल से डाउनलोड करने के तरीके को देखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखना और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको आपका हॉल टिकट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले तो पोर्टल पर लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना पोर्टल लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं कैंडिडेट का पोर्टल लॉगिन कर लेता हूँ। तो मैंने एक कैंडिडेट की डिटेल्स यहाँ पर सेव कर रखी हैं, तो मैं उसी से इस पोर्टल को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ से हम चेक बॉक्स पर क्लिक कर देंगे और लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों ये एक कैंडिडेट का डैशबोर्ड हमारे सामने खुल चुका है। तो दोस्तों हॉल टिकट डाउनलोड करने के लिए आपको जाना होगा डीटी असेसमेंट के ऑप्शन पर। तो डीटी असेसमेंट के ऑप्शन पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ डिटेल्स यहाँ पर खुल जाती हैं और यहाँ पर हम स्टेटस चेक करेंगे तो स्टेटस में हॉल टिकट जनरेटेड का स्टेटस यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा, यानी आपकी जो हॉल टिकट है वो जनरेट हो चुकी है। तो उसके पश्चात आपको जाना होगा एक्शंस के ऑप्शन पर। तो एक्शंस के ऑप्शन पर तीन डॉट आपको दिखाई देंगी, तो उन्हीं तीन डॉट्स पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, व्यू कॉन्ट्रैक्ट डिटेल्स का और डाउनलोड हॉल टिकट का। तो डाउनलोड हॉल टिकट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आपकी जो हॉल टिकट है आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों यही आपकी हॉल टिकट है, तो आप भी इस हॉल टिकट को ऐसे ही डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अभी यह देखने में आया है कि जो भी कैंडिडेट अपने हॉल टिकट्स को डाउनलोड कर रहा है तो उसका फ़ोटो उस पर दिखाई नहीं दे रहा है। तो दोस्तों ऐसा हो सकता है कि डीजीटी के द्वारा इसको भी अपडेट कर दिया जाएगा। यानी वैसे तो डीजीटी ने 17 तारीख का समय दिया था, लेकिन अब पहले ही पोर्टल पर इन हॉल टिकट्स को डाल दिया है। तो हो सकता है कि डीजीटी भविष्य में इसको अपडेट करके आपका फ़ोटो भी यहाँ पर लगा दे। तो दोस्तों इस तरीके से आप आपका हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं।
दोस्तों, अब की बार हॉल टिकट में खास बात यह है कि अब की बार जो गवर्नमेंट आईटीआईज हैं उनका सेंटर भी हॉल टिकट में दिया गया है। पिछली बार जो सेंटर्स दिए गए थे उनमें लगभग प्राइवेट कंप्यूटर सेंटर्स थे, लेकिन अब की बार गवर्नमेंट आईटीआईज का सेंटर भी हॉल टिकट में दिया गया है। तो दोस्तों, हॉल टिकट को डाउनलोड करने के साथ ही इस हॉल टिकट में जितने भी इंस्ट्रक्शन दी गई हैं आप उनको भी ध्यान से पढ़ें, क्योंकि जब तक आप इन इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से नहीं पढ़ेंगे तब आप एग्ज़ाम के बारे में जो अपने डाउट्स हैं वो क्लियर नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो मुख्य ज़रूरी बातें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों, इस एग्ज़ाम में एंट्री के लिए आपको एक वैलिड फ़ोटो आईडी प्रूफ ले जाना ज़रूरी होगा और उसमें आपका आधार कार्ड, फ़ोटोग्राफ, पासपोर्ट या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर वोटर कार्ड हो सकता है। और जो एग्ज़ाम सेंटर है उसमें आपका एंट्री का समय रहेगा साठ मिनट पहले का है और जो गेट क्लोजिंग टाइम है वो है पंद्रह मिनट पहले का। तो आप कोशिश करें कि साठ मिनट पहले आप एग्ज़ाम सेंटर में पहुंच जाएं। तो दोस्तों, इन इंस्ट्रक्शंस को आपके लिए ध्यान से पढ़ना ज़रूरी है। दोस्तों, यहाँ पर एक इंस्ट्रक्शन नंबर दस दी गई है। इसमें यह बताया गया है कि जो सेंटर के ऑफिशियल्स हैं वो आपके हॉल टिकट को ध्यान से चेक करेंगे और उसके बाद एक वेरीफाइड की स्टैम्प भी उसके ऊपर लगाएंगे, तभी आपका जो हॉल टिकट है वो मान्य होगा। और दोस्तों, इसके साथ साथ इसमें यह भी स्पष्ट किया गया है कि जो एग्जामिनेशन सेंटर है उसको चेंज करने के बारे कोई भी रिक्वेस्ट स्वीकृत नहीं की जाएगी। और दोस्तों, इसके साथ साथ आपको books, paper, geometry pencil, plastic scale, log table, writing pad, eraser, cardboard, electronic devices, घड़ी, wallet, goggles, handbags, mobile phones, earphone, microphone, camera, headphones, तो इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं वो हॉल सेंटर एग्जामिनेशन हॉल के अंदर ले जाना बिल्कुल मना है। तो दोस्तों, ये आपके लिए कुछ ज़रूरी इंस्ट्रक्शंस थी। तो मेरी आपसे यही सलाह है कि आप इन सभी इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़ें और उसके बाद भी आप एग्ज़ाम सेंटर में जाना सुनिश्चित करें। दोस्तों, यदि हम पुराने पोर्टल की बात करें तो वहाँ पर अभी ऐसा कोई भी लिंक नहीं डाला गया है जहाँ से आपका हॉल टिकट डाउनलोड हो जाए। तो एक बार हम पुराने पोर्टल को भी देख लेते हैं। तो दोस्तों, पुराने पोर्टल पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं, नीचे नोटिफिकेशन में यह दिया गया है, hall tickets for AITT triple one can be downloaded from seventeen December two thousand twenty one. यानी जो पुराना पोर्टल है उस पर आपके जो हॉल टिकट्स हैं वो सत्रह दिसंबर से डाउनलोड होने शुरू होंगे। यानी डीजीटी ने जो नोटिस जारी किया था वह पुराने वाले पोर्टल के लिए जारी किया था, लेकिन वह नए वाले पोर्टल पर डाल दिया गया था। यदि अब हम नए पोर्टल पर चेक करते हैं तो सत्रह तारीख वाला नोटिस हमें नहीं दिखाई देगा। तो दोस्तों, यदि आप पुराने पोर्टल के कैंडिडेट हैं तो आप सत्रह तारीख तक वेट करें, उसके बाद ही आपका हॉल टिकट आएगा। और जैसे ही हॉल टिकट आता है तो मेरे द्वारा उसका भी वीडियो आपके सामने प्रस्तुत कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय आर्यवर्त।